असलाम लेकुम प्रॉपर्टी इन्फो सीरीज के साथ मैं हो रिम्शाशेग आज हम डिसकस करेंगे बहरिया फेस एक में मुझूर डिफरेंट सेक्टर्स को डिटेल में जानेंगे हर सेक्टर की सेपरेट लोकेशन के बारे में बताएंगे आपको प्लॉट्स की तादाद और इनकी कीमतों के बारे में साथ ही साथ आपको हर सेक्टर में मुझू सहूलियाद के बारे में भी आगाह करेंगे ताकि नेक्स टाइम जब आप प्लॉट करीदें तो आपको प्लॉट का इंतखाब करने में आसानी हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेरिया फेस 8 में इस वक्ष 16 सेक्टर्स अवेलिबल हैं जिनको A से लेकर P तक different categorize किया गया है बेरिया फेस 8 के सेक्टर A की बात करें तो इस वक टोटल प्रॉट्स की तादाद 25 सो है जिन में से 1301 कनाल जबके 1210 मर्ला के प्रॉट्स अवेलिबल हैं फेसिलिटिस की बात करें तो सेक्टर A में इस वक सेपरेट कमर्शल एरिया तीर मसाजित और पार्क जैसी फेसिलिटिस अवेलिबल हैं बेरियाफेस 8 के इस सेक्टर में पुजेशनेबल और नोन पुजेशनेबल प्रॉट्स अवेलिबल हैं अगर एकसेस की बात करें तो तीन रास्ते बेरियाफेस 8 के सेक्टर A के जानिव जाते हैं एक रास्ता है DHA-Gate 1 से, दूसरा रास्ता DHA-3 से, जबके तीसरा रास्ता GT Road से है प्राइजेस के बात करनें तो एक कनाल प्राइज की प्राइज 80,000,000 से लेके 1,20,000,000 है जबके 10 मर्ला की प्राइज 40,000,000 से लेके 45,000,000 है अब बात करते हैं barrier phase 8 के sector B की तो sector B में इस वक्त टोटल प्राइज की तादाद 820 है जिन में से 120 एक कनाल के प्राइज जबके 710 मर्ला के प्राइज़ अभेलेबल है प्राइजेस की बात करनें तो एक कनाल प्राइज की जो प्राइज है वो 80,000,000 से लेके 1 करोड तक है जबके 10 मर्ला प्लाट की प्राइज 50 लाग से लेके 80 लाग तक है साथे साथ इस एरिया में मस्जित और पार्क की फेसिलिटी भी अवेलिबल है प्रॉपर्टी इंफो सीरीज की आज की एपिसोड से बस इतना ही लेकिन अभी ये सीरीज खतम नहीं हुई हम दुबारा आएंगे और नए इंफोर्मेशन के साथ आएंगे तब तक रिम्शाश्य को इजासत दीजिए अलाहफेज